हलो फ्रेंट्स यूनिवर्सल टेकनलोजी फार ब्लाइंड मैं आप सबका स्वागत है मैं हूँ हाशेम और लेकर आया हूँ एक और गेम का एकस्प्लेनेशन तो इस गेम का नाम है बैटल क्राइब आप इस गेम को प्ले स्टोर से डाउनलोड कर सकते हो डिस्क्रिप्शन में लिंक दे दूँ हो तो आप चाहें तो इसे वहां से भी डाउनलोड कर सकते हो एकसेसिबल गेम है और इसका साइज है 25 MB और स्टार रेटिंग मिली है 4.1 स्टार की से इस पैलेंगे इसकी B A T T L E बैटल क्राइब C R Y क्राइब बैटल क्राइब और आज का यह जो हमारा गेम है यह सिमलर गेम है डाउन्टाउन माफिया का तो उससे मिलते चुलता है गेम है ठीक है तो स्टार्ट करते हैं इस गेम को कैसे खेलना है वो हम देखेंगे तो गेम ओपन हो चुका है और यहाँ पर हमें लॉग टीन करना होगा और यहाँ पे लॉग इन ऑप्शन आ रहे हैं लॉग इन अप्शन एक लॉग इन उप्शन प्शन फेस्बुक अकाउंट फेस्बुक अकाउंट Google Play गेम्स Google अकाउंट गूगल अकाउंट डिवाइस से तो आपको जिससे भी लॉगिंट करना आप कर सकते हो मैं डिवाइस सेशन पर क्लिक करता हूँ तो यहां पर जो है हमें इनकी प्राइवेसी पॉलिसी और टर्म एन कंडिशन एकसेप्ट करने होगी तो आप चाहिए तो पड़े भी सकते हैं यहां पर हम टागेट करेंगे ठीए कंफर्म पर क्लिक करेंगे हम तो यह बोलरहे हैं पहले हमें एक टीम जो है रेस्क्यू टीम को डिप्लॉय करना है तो यहां पर एक बटन है डिप्लॉय बटन उस पर क्लिक करेंगे पहले ठीए तो असमें लिखा था कि हमारे जो हैलकॉप्टर रस पर मिसाइल लगिये तो नहीं इस नहीं पर विभ्रेशिए थाओं पर यहां पर शुक्याइब्स फिर वो क्रेश हो गया है ठीक है अब वो बोल रहे हैं कि हमें ग्राउंड फायर हेवी ग्राउंड फायर का सामना करना पड़ रहा है तो रिटेलियेशन का ओडर दें तो हम करेंगे यहां पर बटन है स्वाइब करकर देख लेना ठीक है अटेग उस भी क्लिक करना है तो हम जीत गए तो हम जीत गए स्वाइब करेंगे तो स्वाइब करना है ठीक है यहां पर बटन है इंगेज इंगेज पर क्लिक करेंगे और अब यहां पर जो हमें अपने प्रोफाल लिखना होगा अपना नाम जो हमारा प्लेयर उसका नाम लिखना है ठीक है प्लेयर नेम हमें सेट करना है अपना ठीक है यहां पर एडिट बॉक्स है इसको ओपन करके हम लिखे देंगे अब करेंगे अब के लिए तो मैंने यहीं लिख दिया है किसी नाम लिया नहीं होगा तो यह आपको मिल जागा है नहीं तो फिर दूसरे नाम सेट करना होगा कैप ने हम रख चुके हैं पहले कोई तो नाम चेंज करेंगा हम नपना करेंगा यह दिर अद्वल करेंगा इसकारे लिख कार अ-त अ-त ए यह व ए आथ तो नाम सेट के लिया हमने केप्टन मार्वेल और देखते हैं यहां पर क्या आए अब तो वो बोल रहे हैं कि अपने बेस पर अपना जंडा हम फैरा देते हैं तो यहां पर आपको अपनी नेशनलिटी सेलेक्ट करने होगी ठीक है किस इसका जंडा चाहिए आपको कंट्री नेम इंडिया पर क्लिक कर देता हूं आप सर्च करके भी निकाल सकते हैं आप भी सजेशन दिये रहते हैं ठीक है इंडिया लेखा उसका आगे सेलेक्ट बटन सेलेक्ट पर क्लिक कर देंगे तो हमें जो है एनिमी अटेक कर रहे हैं तो उनुक से लड़ना है ठीक है तो स्वाइप करकर काना आप इंगेज बटन है इस पर क्लिक करना है इस पर क्लिक करें इस पर इस पर क्लिक करें इस पर इस पर क्लिक करेंगे दो तो तो हमने सेंड मैंन को पकड़ लिया है ठी है कंटीनु पर क्लिक करेंगे वैसे तो यह अपने आप भट जाते हैं इन पर क्लिक नहीं भी तरग तो अपने आप भट जाएंगे तो अब यहां से गेम स्टार्ट हुआ है और अब हम स्वाइप करकर देखेंगे यहां पर हर मेन्यो में हेल्प बटन है तो अगर आपको को समझ में ना है तो हेल्प से आप देख सकते हो कि क्या करना है ठीक है बैटल में आप जाओगे तो यहां बैटल मिलेंगी पॉइंट कमाते हम इन से लड़के इसमें हमाई एनिमी रहते हैं जिनने हमसे लड़ाई किये तो अगर लड़ना हो तो राइवल्स इसमें राइवल्स रहते हैं वर्जों अटाइक नियरबाइ ऐनिमी आउट पोस्ट ठीक कर सकते हैं तो स्वाइप करकर देखेंगे यहां पर हैं इसका लेवल जीरो है और इ इनके नाम भी लिखे रहते हैं, जिसने नाम लिखा होगा वो आ जाएगा उनका लेवल आ जाता है, बस हमें अटेक बटन पर क्लिक करना है तो ये लड़ाई हम जीच चुके हैं, कमेंट दिख कर सकते हैं, और दूसरे इसके अगले वाले प्लियर पर अटेक कर सकते हैं यहां पर फिर नीचे वो लिखा रहता है कि आपने क्या कह जीते, कौन कों से हतियार इस्तमाल हुए, तो यहां पर नीचे तक लिस्ट है और जो दूसरे एनेमी है, उनसे ऐसी लड़ाई है, उनके अटेक, उनकी प्रोफाइल है, उसके सामने अटेक बटन लिखा है, बस उस हूं से तक वो दीए गए है, और यहां पर 5 उप्शन है, ड्रकूट में आपको रिकूट कर सकते हो, और जो गिफ्ट मिलते हैं, वो रहेंगे उसमें, उन方ने चेक कर सकते हो, यूनेट्स, तो यहां पर आर्मी यूनिट्स रहती है एरफोर्स की नेवी की और आर्मी की तो उसमें आप उन्हें अपने हेल्प क्लिए ले सकते हो ठीक है पर चेस करना पड़ता है उन्हें ठीक है और अटेक पर बस क्लिक करके आप अटेक कर सकते हो यह special operation रहते हैं तो इस पर आप जाकर cash और skill point दोनों कमा सकते हो HQ रहता है headquarter तो यहाँ पर एक्स्ट्रा option रहते हैं तो वो देख लेंगे हैं HQ पर क्लिक किया और अब यहाँ पर हम swipe करकर कर देखें सब से उपर से ही देखें स्वाइब करकर क्या क्या है यहाँ पर तो new पर जब आप क्लिक करोगे तो जो भी notification है आप यहाँ चेक कर सकते हो experience और cash भी आप यहाँ पर देख सकते हो level 1 है 200 क्या है 200 अब है तो है अब है और अब है यह मेरे पास 26 गोल्ड बार है तो गोल्ड बार का यूज हम करते हैं जब हम कुछ चीज खरीदें तो कई बार उसमें गोल्ड बार्व की जुरूद पढ़ती है यह नाम लिखा हुआ है हमारे प्लेयर का कैप्टन मार्वल और हर दिन इसमें रेकी मिलती है मतलब गिफ्ट समझ लो कैश वगरा मिलते हैं तो अब यूज को टाइम लिखा है इतने टाइम के बाद मेलेगे फिर से कैप्ट सेंड मैंन तो यहां पर हम जाके और लड़ाई कर सकते हैं तो उसके हमें एक्स्टर पॉइंट मिलते हैं जहां कैप्ट सेंड मैंन लिखा है माइ प्रोफाइल में जो स्किल्स रहती हैं और जो आपके पास वेपन्स वागेरे रहेंगे तो वो सारी इंफोर्मेशन रहेगी आपने कित्ती लड़ाईयां कि यह वो रहेंगी और वहीं पर एडिट का ऑप्शन रहता है तो आप अपने प्रोफाइल एडिट कर सकते हो तो मेल फिमेल जैंडर सेलेक्ट कर सकते हो नाम बदल सकते हो और अपने अकाउंट इस भी कर सकते हो और उसमें अपने प्रोफाइल के बारे में थोड़ा पहतो अगर कुछ लिखना है तो वह लिख सकते हो Commander Zero भी हमने किसी को recruit नहीं किया तो Zero Commanders यहां पे शो हो रहें Search आप पलेर को सरच करने चाहते हो तो यहां से सरच कर सकते हो Warzone Warzone में भी हमें जो है ऑपरेशन्स करने पड़ते हैं तो उसके हमें फिर गोल्ड बार्डस मिल जाते है Special Operation तो इससे हमें Cash मिलता है और Skill Point मिल जाते हैं जहां पर यह लिखाया SPops यह special operations रहते हैं alliances तो इसमें आप alliance कर सकते हो दूसरे जो player है उनके साथ battle battle में वही fight रहती है economy तो आप हमना cash अगर बढ़ान चाहते हो तो यहाँ invest कर सकते हो यहाँ इसमें चीजे रहती है तो इनमें आप पैसे invest कर सकते हो eastern front eastern front Arabian desert पर click करके इसमें भी आपको point वगरा मिल जाते हैं वैसे ही उसमें भी same है लडाई करने पड़ती है बस जो लग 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 पता रहे हैं यहाँ पर लग 95 पर है यह treasury तो देखिए इसमें क्या रहता है आप जिससे भी लड़ते हो तो आप उसके पैसे चीन लेते हो ठीक है और सेम यही दूसरे लोग आपके सांथ भी कर सकते हैं तो आप अगर अपने पैसे जो है save रखना चाहते हो safe एक दम तो treasury में आप उन्हें जमा कर सकते हो तो फिर वो safe रहेंगे वो पूरी तरीके साब उसे कोई छीन नहीं पाएगा और जब जरूरत है तो वहां से उन्हें निकाल भी सकते हैं ड्रिल्स ड्रिल्स में भी जो है power up मिलती हैं और इसमें कुछ level open करने पड़ेंगे फिर यह open होगा repair इसमें जो है आप अपने इलाज करवा सकते हो बहुत जादे लड़ाई कर लिये अपनी health आपने down कर लिये तो फिर यहां से आप जागे पैसों के बदले अपनी health बापे इस फुल कर सकते हो repair R&D इसमें skill वगेरा रहती है तो उन्हें अगर आप बढ़ाना हो और भी इसमें downtown mafia में तो सरफ skill और जो है fight वगेरा stamina वगेरा बढ़ाने का था लेकिन इसमें और भी चीज है तो उन्हें भी आप बढ़ा सकते हो supply वगेरा और काफी चीज है इसमें drone hits drone hits तो जब आप इसमें जाते हो तो वहाँ पे बटन है उसपे क्लिक करोगे तो drone hit होंगे और उसमें जो है आपको weapons जो भी gift वगर है वो मिल सकते है general max जनल मैक्स तो यह तो कुछ purchase करना हो तो वहाँ जा सकते है frequently asked questions तो यहाँ पे अगर आपको कोई सवाल है तो आप उससे देख सकते हो सवाल दिए रहेंगे बहुत सारे और उनके सामने show button है बस उसपे क्लिक करना है settings setting तो setting में games related sound on off करना और background music वगेरा और log out अगर करना हो तो आप वह सब वहाँ से कर सकते हो इसके detail में option दिखाज ले नहीं रहा हूं क्योंकि similar है downtown वहाँ आप अगर कोई problem होती तो आप उसमें चेक कर सकते हो वैसे similar है बस इस tutorial को इसलिए बनाना था क्योंकि कई लोग के में downtown में problem आ रहे हैं वह लोग login नहीं कर पा रहे हैं किसी की mobile में नहीं चल रहा है तो यह सब करने हो जिनने अब तक नहीं किया तो अगले वीडियो मिलेंगे तब तक के लिए बाई